कच्छा ग्याना रसायन भी ज्यान में आपको कल एक वीडियो भी दिया लिया अब उसके साथ नोट्स अभी भेजेगे अब उसके बाद जो है परमार्ट तक नोट्स आपको भीजे चाचुके हैं उसके बाद में हेडिंग आती है परमारों के माडल के परमारों के माडल तो उसके माडल में पहला माडल होता है डाल्टन का परमारों माडल पहला क्या होता है डाल्टन का परमारों माडल तो ज्या होता है डाल्टन के परमारों माडल के उद्थ्पप्ति जान डालतन ने परमार्व पर आधारी सिध्धान प्रस्कुत किया जिसे डालतन का परमार्व माडल कहते हैं परमार्व माडल के अंसार क्या होता है उसके अंसार होता है कि परमार्व जो होता है वह आठी सूछ में गोला काड़ विद्धु दुद्दाशीन कड़ होता है दूसरा पॉइंट बताया गया कि परमार अभिभाज्य होता है अभिभाज्य का मतलब इसे भी भाज्य नहीं किया जा सकता है जो परमार होता है वो अभिभाज्य होता है इसको भी भाज्य तो नहीं किया जा सकता है कि कि किसी एक सभी परमाजहों सब्सक्राइब होते हैं उसका छालोंग सब्सक्राइब लेकिन उसके बार में आधुनिक परमारवाद में बताया गया कि जो परमार होता है वो अभिभाज नहीं है उससे भी भाजित किया जा सकता है लेकिन जो परमार का नाविक होता है तो परमार के सबसे पहले तो पता होना चाहिए कि परमार का नाविक क्या होता है परमार का नाविक यह है तो इसके पत्रासा क्या होती है परमार के नाविक की परमार का वभाग जहां पर उसका समस्त भार के वह वह भार जहां पर उसका समस्त भार निहीत होता है पता मं covenant कहें र přिया कर बांक की प्रोटान और ृ empresa कर लगा И परमारि के नादिट में प्रोटान व्युक्त कर जाते हैं और रहने चरोड चक्क चाने लगा प्रोटांट न्यूट्रान पाए जाते हैं लिटान परणाम नहीं ये व्यालंडी से वी लो अगर प्रकार से उसके लिए एक चित्र बनाएं दिया जे विसार जन्नाईनी में एलोडा कैफोग बनाएं आर इस विसार जन्नाईनी को उच बोड़ता वाले विभाव से जोड़ दिया गया इसको बोलते हैं उच विभाव उच विभाव दिया इस विभाव बाले सोड वाला स्टोर यह जो होता है वो कैफोड होता है जो जो होता है इसका नाव कैफोड होता है और इसका नाव आज चलते हैं तो कैफोड है कि तो तो से पहले जूलियस प्रकार बढ़ आने ते जूलियस प्लकार ने गयसों का बिर्टुद्ध लिए एक बिशेल्जह लेकर सतब्रक्रण में गर्षों का बिल्दथ रिशार्जण किया जिसके भल स्वरूप कायटोर्ट किरनों की उत्पत्ति वह जो रेज हैं इनको कायटोर्ट की ओर से निकली है इनको कायटोर्ट किरने का जाता है जूलियस प्लकर में बिसर्जन नली लेकार उसमें गैस भंदी और इनोड के मांदल से उच्छे भीभाव वाले उच्छे भीभाव वाले सोत से जिसका मिम्वांतर होता है दस हजार बोल्ट की बैदरी से जोड़ दिया उसका दाव इतना रका 10 की धात माइनेस शायल एमया दाव रखा पारे के दाव की बराबर रखा और कुछ समय बात देखा कि काईतोर से कुछ किरने थो अर्ण की और दो गति इनोड की और जाती है तो कैटोर्ड से निकल कर किन एंडों की ओर जाती है। इन कीनुणों का नाम कैटोर्ड रज रग दिया लिया, क्यंदार किकर काख़ोर्ड से निकल कार जी रेलियम तूग्स ने बदाया हि जो काख़ोर्ड रेज रोorts है या काख़र्ड कि冷म और रेल्मी स्य कहती है जो सूच मकड़ों से मिलकर बनी होती है जिनका नाम इलेक्तान रखा गया इलेक्तान जो होते हैं इस प्रकार से इलेक्तान की खोज हो गया और इसके बाद में प्रोटान की खोज कैसे नहीं कि डिस्कावरी या प्रोटान की यहां पार जो जेक्तान लिया गया यह होगे आपका कैसे इसको मां लिया गया इनू जेक्तान हो यहां से सब्सक्राइब करें अब बागी उच्छ भी वह का स्रोथ भी रहेगा और दस घ्राद माइने च्राइब गोल्ड इस्टीन ने जाने पें गोल्ड इस्टीन गोल्ड इस्टीन ने च्छिर्द्रित कैथोड लगाकर लगाकर गैसों का विद्वित विसर्जन किया और देखा और करतिया देखा कि कुछ किरने कैथोड से कैथोड से निकल कर एनोड की ओर गति करती है तथा कुछ किरने एनोड से निकल कर छिद्रित कैथोड को पार करती है और कैथोड के पीछे प्रति दीव तोट्पन करती है इन किरणों के गुड़ो का अग्द्यान डबलू वाइन डबलू वाइन और जेजे टांसन ने किया और डबलू वाइन के इनका नाम धनावेशित होने के काना धन किलने रग दिया गया है तो इसकली होने के रग दिया और जेजे टांसन ने इनकिरणों का नाम कहिनाल किलने रग दिया और सन उन्नीच में में अगधर बोड ने में बताया कि जो कहिनाल गिरने हैं यह लगावेसित कड़ों से मिलकर बनी हैं और इनका नाम प्रोटान नग दिया गया प्रोटान जो होता है और उस परकार से प्रोटान की को जो गए इसके बारे में निूट्रान की खोज अब नीट्रान की खोज कैसे हुई वो देख लेते हैं नीट्रान की खोज कैसे हुई एक बन्यानिक जेम्स चैडवीक जेम्स चैडवीक ने बिरेलियम धात पर एलफा कनो की बंबारी करा देखा की एक करप्रात होता है जो उद्धा सीन होता है और जिसका नाम इन्हों में Treyand 映 न्युट्राइ से वीघर करने उठर आप है तो बिखरने केलब और यह का मैं प्रेशालंग होता है ता यह होते हैं नहींते हैं मिल्हें allीया इसको एल्फा कान भुलती है एल्फा कान की बंब बहुत करा दिए तो साथ में कार्दान आभी पामेला और साथ में जीरो यां वाद एट ये काने निकला इस कार्दान आभी क्या रखिया गया देशनकी हो गई है कि इसे अनिक रॉंप्रकार से निकलाण की खोज हो गई है कि यसी बाल पर बिस्ता है कि पर्मारण क क्या जहाँ पर भीहां पशक्र जहां पर पर्मार का वाभाग जहां पर इसका समझत बहार नीट होता है पर्मार नाभी कहलाता है पर्मार के नाभी में प्रोटान और नूटरान पाए जाते हैं तथा इलेक्तार नाभी के चाल और निशित कर्छाओं पर चक्ता लगाते रहते हैं परमारु का वाभाग जहां उसका समझत भाग नीद होता है नीद होता है नीद होता है परमारु कहलाता है पर्मारु के नाभिख में प्रोटान और निट्रान पाया जाते ह हैं और लिक्तान नाभिख के ज़ार नीशित कर्फंपर चक्कट अब इसके बाद के बाड़ी आती है पर हुआनद कि पर्माल कि नाभिक में, वही पर्माल के नाभिक में प्रोटानों नि उख्रानों होते हैं, परमार करमान क्या हूता है परमार के नाविक में उपस्केथ प्रोटानों की संख्या को उस परमार का परमार करमार करते है फर्मार क्रमान का पर्मार के नाभी में उपसके प्रोटान की संख्या को पर्मार करमान होता है quelle tan कि बराबर होता है प smiles the sun कие बराबर होता है कैसे तो एक ठाहिगा बना लिए पर्मार करमान को प्रोतानों की संक्या अबराबर कि अ सब्सक्राइब प्रोटान पर होता है और और लेक्तान पर रिरावेस होता है तो जब प्रोटान फितने धहनात्मक होने तो प्रॉटानों की शंग्या संक्या के बराबर बाती तो पर्मार के बराबर प्रोटानों की संक्या अर्वा आज इसके बान में आता है परमाल भार परमाल है देखिए तरह कि अपर मधारी पर मार्ग को नाविर में फ्रोटान न्यूतराम को कि इनको जोड़ जहां हुआ है सब्सक्राइब कर दो कर्मार के नाविर में उपस्केजर प्रोटानों और निंतरानों की संध्याद और योग को पर्मार अब ब्रमार के लानी में इस话 उपस कि प्रोटाजों और सब्सक्राफ की से योग मोदकि भार करते हैं तो गाल द़्याइगा प्रोटानु की संक्या धन निट्रण में कि अफ्रोटारों की संक्यादान न्यूद्रामिंगेस है अब जैसे एक परमाद्भार करें कैंसे सट्रा प्रोटान है सब्सक्राइब करेंगे अब इसी से क्या करेंगे अगर प्रोटानों की संज़ा भी गई पर्मालुभार दिया और पूंचा जाए तो उसमें प्रोटानों की संख्या वह दिया गई जब नुटानों की संख्या नहीं गई तो घ्रानों की संख्या तो तो अब पर्मारु भार बना ले तो दूसरा भाणूला बन जाएगा आपका निउत्राण बराबर पर्मारु भार मैंश पर्मारु भार बना देगे तो निउत्राण आज़ागे जैसे इसमें बताये गया कि इस में परमान सब्सक्राइब केजिए इसके बार्मान सब्सक्राइब इसके बाद में आता है समस्थानी क्या आता है समस्थानी या आइसो टॉप्स कि अगरेजी में कहते है आइसो टॉप्स यह हिंदी में कहते है समस्थानी क्या होते है ली तर्फ के वे परमाग डीर निटी के परमाण करमां कर समान होते हैं और निटाद में कर दोड़ाएं यहां जैसे यही तक्तु होगा जैसे हाइडोंजन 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 एक पर्मार क्रमार के एक होते हैं तो तीनों के परमार प्रमाद के समान हो गए तता परमार भार भीन बिल्न होते हैं तो इसका परमार भार एक तो इसका प्रोटियम बोलते हैं और वर्यास्टू को डूतिरियम कुछे हैं तो यह को गए समस्धारी के आइसा उच्टू आए तो इस आपको बताई कि समान होते हैं रभार भार भीन टोते हैं समझ हां कर आपने जैसे वादे सकारवन सब्सक्रीख इसके बार में आता है आइसो बार या सम भारी अगों सम भारी के नाम से ही प्रतीत हो रहा है सम बराबर भार भार तो आइसो बार है और सम्हारिक आते हैं संहारिक प्रती हैं कि बियाए बीन तक्तों के वे परमाल जम कर्मांत बिन यह थे हैं बिननी बिनने तक्तों के वे परमार जिनके परमार क्रिमान तो बिननी होते हैं परहत्थ परमार उभार एक समारथ होते हैं प्रण्द पर्मार्वार्वार्व एक समान होते हैं समभार्वारिक कहलाते हैं समभार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार् होते हैं तता परमाणभाद एक समाल होते हैं सामुभारी कहड़ा जैसे जैसे 18 एर 40 है उन्नीस के 40 और 20 यह जान यह आर्गन होता है यह पोटेसियम होता है यह कैसी हम सब्सक्राइब यह कैसे 20 परमार्ण कर्मार्ण को होता है यह कैसा हम है कि तो शाइस के बहुत और इसके बाद में आता है वेक्तारिक विन्यास जो आपको नेक्स मीडियों में बताए जाएगा